दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका Insight knowledge की एक और नई वीडियो में। इस वीडियो में मालदीव से निकल कर आ रही काफी सारी खबरों के बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए एक बार देखते हैं कि कौन-कौन सी नई अपडेट हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं। पहले हम बात करेंगे मोहम्मद माइजू के चाइना दौरे के बारे में, जहां पर एक बार फिर से मालदीव चाइना के हाथों बिकने चला है। इसके बाद बात करेंगे चौंतीस सौ परसेंट का जो क्लेम किया गया है लक्षद्वीप को लेकर, उसके बारे में। इसके अलावा इसराइल द्वारा मालदीव को दिखाए गए आईना और मालदीव के ऊपर लगातार हो रहे साइबर अटैक के बारे में भी हम इस वीडियो में जानेंगे। यह सभी टॉपिक हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, इसीलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर बेल आइकन को जरूर दबा ले, जिससे हमारी डेली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दरअसल दोस्तों, इस समय मालदीव के प्रेसिडेंट चीन के दौरे पर गए हुए हैं और एक्सपर्ट के अकॉर्डिंग ये दौरा मालदीव को काफी ज्यादा महंगा पड़ने वाला है। एक तरह से देखें तो चीन के हाथों इस समय मालदीव बिकने वाला है। चीन की नजर इस समय मालदीव के कई आइलैंड पर है, जहां पर वह अपनी मिलिट्री की प्रेजेंस को बढ़ाना चाहता है। मालदीव भारत के पड़ोसी देशों के साथ डेवलपमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने का झांसा देकर वहां की सरकार और उस देश पर अपना दबदबा बनाना चाहता है। और ये सभी देश जो चीन के झांसे में फंस रहे हैं, वह श्रीलंका के केस स्टडी से भी समझ नहीं पा रहे कि किस तरह से पिछले दो सालों से श्रीलंका इतना ज्यादा इनस्टेबल चीन के कर्ज की वजह से हुआ। यही कारण है कि अब श्रीलंका चीन से दूर जा रहा है और हाल ही में तो चीन के जहाज पर बैन तक श्रीलंका ने लगा दिया था। लेकिन दोस्तों, सवाल अब यहां पर यह उठता है कि यह सब कुछ पता होने के बावजूद कि पाकिस्तान और श्रीलंका जैसे देश पूरी तरह से चीन के कर्ज में फंसे होने के बाद पूरी तरह से बर्बाद होने के कगार पर पहुंच चुके हैं, उसके बावजूद बांग्लादेश, नेपाल, मालदीव जैसे देश क्यों चीन के झांसे में फंस रहे हैं? तो उसके पीछे का कारण यह है कि इन देशों में करप्शन काफी ज्यादा है और यहाँ की लीडर को पावर का लालच देकर पहले चीन इन लीडर को सत्ता पर बैठाता है और फिर अपने मतलब का काम करवाता है, जैसा कि पाकिस्तान और मालदीव में हो रहा है। और यही बांग्लादेश में भी कोशिश की गई थी, लेकिन वहां पर एक बार फिर से शेख हसीना की सरकार बन गई है, जो कि भारत की करीबी मानी जाती है। फिलहाल जो खबर चीन और मालदीव से आ रही है, उसके अकॉर्डिंग मालदीव के प्रेसिडेंट ने चीन और मालदीव की दोस्ती को ऐतिहासिक बताया है और चीन के बीआरआई परियोजना की जमकर तारीफ की है। हालांकि इसी दौरान मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति ने भी मोहम्मद माइजू को चेताया है और चीन की डेट ट्रैप पॉलिसी के बारे में आगाह किया है। लेकिन इस समय मालदीव के प्रेसिडेंट खुद चीन के पपेट हैं, तो जैसा चीन बोलेगा वैसा ही करेगा भी, क्योंकि इस समय मालदीव के पास साठ परसेंट से ज्यादा चीनी कर्ज भी है। वहीं पर दोस्तों, लक्षद्वीप और मालदीव के विवाद में अब इजरायल की भी एंट्री हो चुकी है। इजरायल ने भारत के लक्षद्वीप की जमकर तारीफ की है और वहां की सुंदरता के बारे में ट्विटर यानी कि एक्स पर फोटो वगैरह पोस्ट करके दुनिया के टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने की कोशिश की है। आपको बता दें, इससे पहले मालदीव के मंत्रियों द्वारा मोदी को इजरायल का पपेट कहा गया था। ऐसे में इजरायल भारत के लक्षद्वीप का समर्थन करके मालदीव को एक मुंहतोड़ जवाब दे रहा है। इजरायल के इस कदम से जहां दुनिया के टूरिज्म का ध्यान लक्षद्वीप पर पहुंचेगा, वहीं इजरायल के टूरिस्ट भी लक्षद्वीप में आना चाहेंगे। इसके अलावा इससे एक बात और पता लगती है कि लक्षद्वीप में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सिर्फ एक फोटोशूट से कितना ज्यादा लक्षद्वीप को वर्ल्ड वाइड कवरेज मिल रही है। वहीं पर अब इसका फायदा भी भारत को मिलना शुरू हो चुका है, क्योंकि मेक माई ट्रिप ने काफी चौंकाने वाला आंकड़ा शेयर किया है। दरअसल इस आंकड़े के अकॉर्डिंग उन्होंने बताया है कि मेक माई ट्रिप में लक्षद्वीप के बीचेस वगैरह और लक्षद्वीप के बारे में सर्चेस चौंतीस सौ परसेंट तक बढ़ गए हैं। रेफरेंस के लिए बाकायदा आप अपने स्क्रीन पर आर्टिकल भी देख सकते हैं, जिसका बेनिफिट अब लक्षद्वीप को मिलना शुरू हो चुका है। काफी सारे इन्फ्लुएंसर वगैरह इस समय लक्षद्वीप को जहां पर प्रमोट कर रहे हैं, वहीं कुछ लोग लक्षद्वीप जाना भी शुरू कर चुके हैं। साफ है, मोदी जी की एक फोटो ने बवाल मचा कर रख दिया है सोशल मीडिया पर। इसे भारतीय प्रधानमंत्री के इन्फ्लुएंस और ताकत के बारे में भी पता चलता है। वहीं पर मालदीव का पूरा टूरिज्म सेक्टर इस समय खतरे में पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। बहरहाल दोस्तों, बढ़ते हैं हमारे आखिरी टॉपिक की तरफ, जो कि साइबर अटैक को लेकर है। मालदीव में लगातार आए दिन अब साइबर हमले देखने को मिल रहे हैं। अभी परसों ही वहां की काफी सारे साइट्स वगैरह, चाहे वह टूरिज्म साइट हो या फिर प्रेसिडेंट ऑफिस की साइट वगैरह हो, सबको हैक कर लिया गया था और काफी समय तक ये वेबसाइट बंद रही, जिसके लिए बाकायदा मालदीव ने माफी भी मांगी थी। वहीं पर अब एक बार फिर से एक बड़ा साइबर अटैक मालदीव के ऊपर हुआ है और इस बार जो टारगेट बनाया गया है वह वहां के फाइव स्टार होटल वगैरह को टारगेट बनाया गया है। बाकायदा रेफरेंस के लिए आप इसका भी आर्टिकल अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। कुल मिलाकर दोस्तों समझा जाए तो इस समय मालदीव के ऊपर चारों तरफ से काफी ज्यादा प्रेशर पड़ता हुआ और वहां की इकोनॉमी पर बड़ा हमला होता हुआ दिखाई दे रहा है। और ये सब कुछ मालदीव की एक छोटी सी गलती की वजह से और मालदीव के नए राष्ट्रपति मोहम्मद माइजू की नीतियों का नतीजा है। इस विषय पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। साथ ही कमेंट बॉक्स में बायकॉट मालदीव भी जरूर लिखिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारी डेली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।